कई प्रकार की संक्रमण की बीमारियां होती हैं, जिनमें एक संक्रमित बीमारी है चेचक। प्रायः जब जाड़े की ऋतु समाप्त होती है और गर्मी की ऋतु प्रारंभ होती है, तो इसी समय इसका प्रकोप बढ़ता है। इसके रोधक के लिए आज सरस्वती शिशु मंदिर शिवाजी नगर HAL Korwa में भैया बहनों को चेचक रोधी दवा पिलाई जा रही है। इसकी 3 खुराकें होती हैं। 2 खुराक लगातार पहले और दूसरे दिन, तीसरी खुराक एक हफ्ते बाद पिलाई जाती है। ये दवा पिला देने से बच्चे 1 साल के लिए इस बीमारी से सुरक्षित हो जाते हैं। इसलिए सभी अभिभावकों को भी चाहिए और भैया बहनों को स्वयं भी जागरूक होकर के अपने अभिभावकों को बताना चाहिए इस दवा को पिलवा दें, जिससे कि वो चेचक जैसी संक्रमित बीमारी से बच सकें। अन्यथा बीमारी हो जाने पर काफ़ी शारीरिक नुकसान होता है, संक्रमण फैलता है, रुपया पैसा भी दवा के लिए खर्च होता है, जबकि इसका कोई समुचित उपचार नहीं है बीमारी हो जाने के बाद। तो आज ये अभियान सरस्वती शिशु मंदिर शिवाजी नगर HAL Korwa में चलाया जा रहा है और विद्यालय के सभी भैया बहन होम्योपैथिक दवा का सेवन कर रहे हैं। भारत माता की सर्वे भवन्तु सुखिनः, सर्वे भद्राणि पश्यन्तु, मा कश्चित् दुर्भाग् भवेत्। ओम शांति शांति शांति।